दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 5S के बारे में जानकारी लेने वाले हैं। 5S क्या होता है, 5S को इम्प्लीमेंट्स कैसे किया जाता है, 5S के एडवांटेज क्या-क्या होते हैं, इसके बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी हासिल करेंगे। दोस्तों, आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, अब हम 5S के बारे में जानते हैं। 5S अपनाने से पूर्व हमारे वर्कशॉप में हमारा टूल्स, सामान इस तरह से बिखरा होता है, हर जगह पड़ा होता है। लेकिन 5S अपनाने के बाद हमारा वर्कशॉप इस तरह से दिखता है, जो सही जगह पर सामान रखा जाता है और ज़रूरत के हिसाब से वो तुरंत ही मिल जाता है। इस तरह से ये 5S का एक लाभ होता है। 5S क्या होता है, सबसे पहले हम इसके बारे में जानकारी लेते हैं। 5S एक जापानी सिस्टम है जिसमें वर्क प्लेस मैनेज किया जाता है। 5S ऐसा जापानी सिस्टम है जिसमें मैनेजमेंट और कर्मचारियों की सहायता से अपने वर्क प्लेस, मशीन, कार्यस्थल आदि को सही रख रखाव और सुरक्षित रहते हुए कार्य करना ही 5S कहलाता है। 5S को जापान में विकसित किया गया है, जिसमें 5 शब्द होते हैं जिनके अलग-अलग कार्य होते हैं और जिनकी सहायता से कार्यस्थल की दक्षता में सुधार और वेस्ट को कम किया जाता है। यही 5S का मतलब है। 5S में कौन से कौन से एस है उसके बारे में अब हम जानकारी लेते हैं। सबसे पहला शॉर्टिंग मतलब छटाई। दूसरा एस है सेट इन ऑर्डर सुव्यवस्था। तीसरा एस है शाइन स्वच्छता। चौथा एस है स्टैंडर्डाइज हिंदी में मानकीकरण। और पांचवा एस है सस्टेन हिंदी में अनुशासन। ये 5S है। दोस्तों, अब हम सबसे पहले पहले एस के बारे में जानते हैं, शॉर्टिंग या छटाई। इसमें कुल 4 बातों का अवश्य ध्यान में रखना चाहिए। सबसे पहली है ऐसा सामान जो हमें बिल्कुल चाहिए नहीं, ऐसे सामान को हटा देना चाहिए। वर्कशॉप में ऐसा बहुत सामान होता है जो हमें चाहिए नहीं होता है, तो उसको हमेशा हटा देना चाहिए। दूसरा, ऐसा सामान जो चाहिए परंतु अभी नहीं चाहिए। उदाहरण के तौर पर जैसे स्वेटर होते हैं, हमें सिर्फ ठंड के मौसम में चाहिए, गर्मी के मौसम में उसे अलमारा में रख देना चाहिए।
तीसरा जो है, ऐसा सामान जो चाहिए परंतु यहाँ नहीं चाहिए। उदाहरण के तौर पर किचन का जो सामान होता है वो हम बेडरूम में नहीं रख सकते, इसीलिए उसको किचन में ही रखना चाहिए। मतलब हमें तो वो सामान चाहिए लेकिन उसकी स्थान पर नहीं चाहिए। ऐसा सामान जो चाहिए परंतु इतनी मात्रा में नहीं चाहिए, ऐसे सामान को ज़रूरत के अनुसार ही लेना चाहिए। ये चार बातों का अवश्य ध्यान रखना चाहिए शॉर्टिंग करते समय। 5S में शॉर्टिंग करते समय निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। छटाई करने के दौरान और छटाई करने के लिए रेड टैग का भी प्रयोग किया जाता है। जिन वस्तुओं की ज़रूरत नहीं होती है उनमें रेड टैग लगाया जाता है। जिन वस्तु की हमें कोई भी ज़रूरत नहीं होती उससे पे रेड टैग लगा देना चाहिए। छटाई के लिए दिशा निर्देश है। सबसे पहला एब्सोलेट, जैसे जो पुराने टूल्स, जिग्स आदि होते हैं उनको हटा देना चाहिए। डिफेक्टिव या स्क्रैप जो पार्ट होते हैं उनको भी हटा देना चाहिए। नॉट इन प्लेस मतलब सही जगह पे नहीं होना, जो चीज़ें सही जगह पे नहीं होती उन्हें भी हटा देना चाहिए। अननेसेसरी, जिन वस्तुओं की ज़रूरत नहीं होती है उन्हें भी उस जगह से हटा देना चाहिए। ये छटाई के लिए दिशा निर्देश दिए गए हैं, उनका पालन करना चाहिए। इस तरह से जैसे आपको ये स्केच दिखाया गया है हमारा बिफोर आफ्टर। पहले हमारे जो सामान थे बिखरे थे इधर जिधर उधर, जो चाहिए नहीं उनको हटा देना चाहिए। जैसे यहाँ सीढ़ी दिखाया गया तो उसको हटा दिया है हमने। तो और, और ये रेड टैग का भी आपको प्रयोग कर सकते हो जिसकी आपको ज़रूरत नहीं है, ऐसे जो सामान होते हैं उसमें रेड टैग लगा देना चाहिए। शॉर्टिंग के क्या-क्या लाभ होते हैं उसके बारे में आप हम जानकारी लेते हैं। सबसे पहला, शॉप फ्लोर पर स्थान नहीं घिरा रहता है, ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। मतलब जो अननेसेसरी हम चीज़ हटाएंगे तो उसकी जगह खाली हो जाएगी। आवश्यक वस्तुओं को खोजने में आसानी होती है, जो हमें वस्तु चाहिए उसको खोजने में बहुत ही आसानी होती है। कार्य क्षेत्र में मुश्किल कम हो जाती है, प्रोडक्टिविटी में सुधार हो जाता है। इस तरह से पहले इसके एडवांटेज थे। अब हम देखते हैं दूसरे इसके बारे में, सेट इन ऑर्डर, सुव्यवस्था। इसके लिए एक कहावत दिया गया है, place for everything and everything in its place. इसको हमेशा फॉलो करना चाहिए। हर वस्तु का स्थान निर्धारित किया जाए और हर वस्तु को निर्धारित स्थान पर ही रखा जाए, ये हमेशा फॉलो करना चाहिए सेट इन ऑर्डर में।
इस नियम से आप 5S के दूसरे चरण सेट इन ऑर्डर को आसानी से लागू कर सकते हैं। इस नियम की सहायता से आपको वस्तुओं को खोजने में आसानी होगी और उन्हें उपयोग में लाने में आसानी होती है। इसके दिशा निर्देश है, सभी वस्तुओं को निर्धारित स्थान में रखें जिससे उन्हें उपयोग में लाने में आसानी हो। सभी जो वस्तु होती है उनको निर्धारित स्थान, जो स्थान दिया गया है उसी में रखना चाहिए, जिससे उपयोग में लाने में बहुत ही आसानी होती है। जरूरी वस्तुओं को खोजना आसान बनाए, जिसके लिए साइन बोर्ड और टैग का प्रयोग करना चाहिए। जो वस्तु होती है उनके लिए साइन बोर्ड या फिर टैग लगा देना चाहिए। कोई भी वस्तु प्रयोग किए जाने के बाद उसे निर्धारित स्थान पर रख देना चाहिए। जैसे हमारा काम के लिए हम कोई चीज़ लेते हैं तो वापसी उसी में रख देना चाहिए। वेस्ट को कम करना चाहिए। इस तरह से ये दिशा निर्देश है सेट इन ऑर्डर के लिए, इनका पालन करना चाहिए। जिससे कि स्केच में दिया गया है, काम होने के बाद जिसको जो जगह दी गई थी उसी में रख देना चाहिए। ये एडवांटेज है सेट इन ऑर्डर के एडवांटेज है, इसमें वस्तुओं को खोजने में आसानी होती है और हमारा सर्चिंग टाइम कम होता है। अगर वस्तु सही जगह पे रखा है, जिस जगह जो जगह उसको दी गई उसमें रखा है, तो हमारा सर्चिंग टाइम होता है वो कम हो जाता है। उसके लिए इधर उधर ढूँढने की ज़रूरत नहीं होती। एबनॉर्मलिटीज को सही करने का खोजने में और उससे सही करने में हेल्प मिलती है। प्लांट में स्पेस की बचत हो जाती है, इससे प्लांट में इफिशियंसी बढ़ती है। जैसे कि आप स्केच में देख सकते हैं कि हर एक चीज़ के लिए स्पेसिफाइड जगह दी गई है और उसी में वो रखना चाहिए। इस तरह से भी आप फ्लोर पे मार्किंग कर सकते हो। तीसरा एस है शाइन, मतलब स्वच्छता। जैसे कि आप स्केच में देख सकते हो कि एक वर्कशॉप का स्केच है, बिल्कुल साफ सुथरा है। तो हमारा भी वर्क प्लेस जो होता है, घर का रहे या फिर वर्कशॉप का रहे, जहाँ भी हम कार्य करते हैं उसको बिल्कुल इस तरह से साफ सुथरा रखना चाहिए। अपने कार्यस्थल को साफ और स्वच्छ रखना चाहिए और अपनी मशीनों, उपकरणों की सफाई, आयलिंग, लुब्रिकेशन, उपकरणों को चेक करना कि उसमें कोई एबनॉर्मलाइज तो नहीं है, इस समस्या को भी चेक करना चाहिए। हर कंपनी में क्लीनिंग करने का समय निर्धारित होता है और प्रत्येक व्यक्ति अपने कार्यक्षेत्र में सफाई करता है।
साइन का एक नियम है। इसके लिए जो गाइडलाइन है साइन के लिए, सफाई करने के लिए, वो इस प्रकार प्रकार है। सफाई करते समय उपकरणों का ध्यान रखना चाहिए और उन्हें ध्यान से साफ कर देना चाहिए। जिसके हम सफाई करते हैं उसका बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए और उसमें कुछ हुआ तो नहीं है उसका भी ध्यान आपको रखना है। सफाई करते समय इंस्पेक्शन भी करना चाहिए जिससे टूट फूट, लीकेज, दरार आदि का पता चल सके। थर्ड एस को जो दिया गया है आप देख सकते हैं, इसमें बिल्कुल इस तरह से आपको ये फॉलो करना है। इसके जो बेनिफिट्स है वो इस तरह से है। प्रतिदिन सफाई करने से मशीनों और उपकरणों की अच्छी देखभाल होती है। सभी वस्तुएं अपने निर्धारित स्थान पर होती है। कार्यस्थल अच्छा दिखता है। कर्मचारियों का मनोबल बढ़ता है और उत्पादन बढ़ता है। अब हम फोर एस मतलब स्टैंडर्डाइज मानकीकरण की तरफ आगे बढ़ते हैं और उसके बारे में जानकारी लेते हैं। 4S इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको बिल्कुल एक हर एक चीज़ आपको स्टैंडर्डाइज में करना होता है। जैसे कि इसमें कलर कोड का भी प्रयोग किया जाता है। कलर कोड से वो निर्धारित करता है, जैसे कि येलो कलर दिया गया है ट्रैप, इसके लिए traffic lanes, machine guards, gangway इसके लिए प्रयोग किया जाता है। और जो ग्रीन होता है वो material and components, finished goods और सेफ्टी इक्विपमेंट के लिए किया जाता है। उसी तरह रेड जो होता है वो defects, fire, scrap, red work and red tag area, इसके लिए ये कलर कोड यूज किया जाता है, जो एक स्टैंडर्ड कलर होते हैं। 3S का मानकीकरण करना और इंश्योर करना कि 3S का पालन हो रहा है या नहीं। सभी कर्मचारियों को मानकीकरण का पालन करना सीखना होता है, जो कार्यस्थल के लिए नया पैरामीटर बन जाएगा, जिससे पुरानी आदतें जल्दी ही इस नई और अच्छी आदतों में से बदल जाते हैं। ये दिशा निर्देश है। मानकीकरण करने के सभी कर्मचारियों की जिम्मेदारी को बांट देना चाहिए। इसमें स्टैंडर्डाइज करने के लिए सभी कर्मचारियों को जिम्मेदारी बांट देना चाहिए। सभी जिम्मेदारियों को नियम बना देना चाहिए। जो हम जिम्मेदारी देते हैं उसके लिए कुछ नियम बनाना चाहिए। हमें समय समय पर चेक करते रहना चाहिए कि सभी अपनी जिम्मेदारियां सही से पूरी कर रहे या नहीं, मतलब उसको आपको चेक भी करना होता है। इस तरह से ये मानकीकरण करना होता है।
मानकीकरण के क्या-क्या लाभ होते हैं उसके बारे में जानते हैं। मानकीकरण का पालन करने से प्रोडक्ट की गुणवत्ता में सुधार होता है, उत्पादन में वृद्धि होती है, अच्छे कार्यस्थल का निर्माण होता है जिससे कर्मचारियों का मनोबल बढ़ता है, कंपनी में नियम और अनुशासन बना रहता है। ये स्टैंडर्डाइज के बेनिफिट्स होते हैं। अब हम चलते हैं सस्टेन 5S का जो आखिरी जो है ये वो सस्टेन अनुशासन। 5S का यह अंतिम स्तंभ को पूरा करने की सबसे बड़ी चुनौती है। किसी भी कंपनी में अनुशासन बहुत ही ज़रूरी होता है। पहले चारों स्तंभ को अच्छे परिणाम पाने के लिए अनुशासन बहुत ही ज़रूरी है और यह भी महत्वपूर्ण है कि इस नियमों को बनाए रखा जाए। अनुशासन के लिए कुछ दिशा निर्देश दिया है, उसमें से पहला है जिम्मेदार कर्मचारियों को डेली मॉनिटरिंग करना चाहिए जिससे पता चले सके कि 5S का कार्य कैसे चल रहा है। इसमें हमेशा डेली डेली मॉनिटरिंग करना होता है 5S का कार्य कैसे चल रहा है। दूसरा है एरिया बांटकर उस एरिया की ओनरशिप बांट देना चाहिए। हर एक कर्मचारियों को कुछ एरिया देना चाहिए और उसकी ओनरशिप बांट देना चाहिए जिससे कि वो बिल्कुल अच्छी तरह से साफ सुथरा रख सके। ये एक अच्छा कम्युनिकेशन होना चाहिए जिससे 5S का पालन सही हो। सभी में आपस में कम्युनिकेशन होना बहुत ज़रूरी है जिससे 5S का पालन हो सके। बिफोर और आफ्टर की पिक्चर का तरीका प्रयोग कर सकते हैं। उनको समझाने के लिए आप बिफोर और आफ्टर के जो पिक्चर होते हैं वो आप दिखा सकते हैं। सभी कर्मचारियों को लेवल के अनुसार ट्रेनिंग मिलनी चाहिए। समय समय पर कार्य क्षेत्र की ऑडिट करना चाहिए, यह बहुत महत्वपूर्ण बात है। समय समय पर कार्य क्षेत्र की ऑडिट करना। इस तरह से ये दिशा निर्देश है। ट्रेनिंग, ऑब्जर्वेशन और अब हम इसके जो एडवांटेज है उसके बारे में जानकारी लेते हैं। सस्टेन के ये एक अच्छी टीम वर्क का निर्माण होता है। अनुशासन में का जो नियम है उसमें ये एक अच्छी टीम वर्क का निर्माण होता है। प्रत्येक कर्मचारी अपनी जिम्मेदारी को समझता है और शॉप फ्लोर पर अच्छा माहौल बनता है। सभी कर्मचारी के अनुशासित होने से प्रोडक्ट की क्वालिटी में सुधार आता है। सभी कर्मचारियों का मनोबल बढ़ता है। इस तरह से ये बेनिफिट्स है। अब हम 5S के बेनिफिट जानते हैं। सबसे पहला है, प्रोडक्ट की क्वालिटी में सुधार होता है, कस्टमर की शिकायतें में कमी आती है, प्रोडक्ट डिफेक्ट में कमी आती है, स्क्रैप में कमी आती है, इन्वेंट्री कम होती है, प्रोडक्ट बनाने की कॉस्ट में कमी आती है, प्रोडक्ट की डिलीवरी अच्छी होती है, प्लांट की इफिशियंसी बढ़ती है, कर्मचारियों की सुरक्षा बढ़ती है, थ्रूपुट टाइम कम होता है, ऊर्जा खपत में कमी आती है, प्रदूषण में कम होता है, कर्मचारियों का मनोबल बढ़ता है और उत्पादन बढ़ता है। इस तरह से 5S के ये लाभ होते हैं। दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी बेहद पसंद आई होगी। ऐसी ही नई नई जानकारी जाननी है तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you.